नमस्कार सभी को, आज हम विद्युत विसर्जन या तड़ित के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। विद्युत विसर्जन जो होता है उसको साधारण भाषा में बिजली गिरना भी कहते हैं। और विद्युत विसर्जन किस प्रकार से होता है, क्यों होता है, उसके बारे में हम जानते हैं। आपने देखा होगा कि बारिश के मौसम में जब आकाश में अत्यधिक मात्रा में बादल होते हैं तो उस समय बिजली चमकती है और साथ ही साथ बादलों की जो गर्जना जो होती है, बादलों की जो तेज़ गर्जना जो होती है वो भी हमें सुनाई देती है। ये जो प्रक्रिया जो होती है इसे विद्युत विसर्जन कहा जाता है। और इसका कारण क्या है वो देखते हैं। विद्युत विसर्जन के समय बादलों के ऊपरी किनारे के निकट धनावेशित धनावेश जो है वो एकत्र हो जाते हैं तथा ऋणावेश जो है वो बादलों के निचले किनारे पर संचित हो जाते हैं। तो जब विद्युत विसर्जन की क्रिया होती है उस समय बादलों के ऊपरी किनारे जो होते हैं उस पर तो धनावेश जो होते हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं और बादलों के निचले किनारे पर ऋणावेश जो है वो संचित या इकट्ठे हो जाते हैं। धरती के निकट भी धनावेश का संचय हो जाता है, यानी कि जो पृथ्वी जो है उसकी सतह के आसपास जो है वो धनावेश जो है उनका संग्रहण हो जाता है, वो इकट्ठे हो जाते हैं। जब संचित आवेशों का परिमाण अत्यधिक हो जाता है, यानी कि संचित आवेश जो है वो अत्यधिक मात्रा में संचित हो जाते हैं, तो वायु जो विद्युत की हीन चालक होती है आवेशों के प्रवाह को नहीं रोक पाती। आवेशों का प्रवाह यानी कि आवेशों के गमन को वायु जो है वो रोक नहीं पाती। ऋणात्मक तथा धनात्मक आवेश आपस में मिलते हैं और प्रकाश की चमकीली धारियाँ तथा ध्वनि जो है वो उत्पन्न होती है। तो जब आवेशों का परिमाण जो है वो अत्यधिक हो जाता है तो आवेशों का प्रवाह होता है और आवेशों के प्रवाह के दौरान ऋणात्मक तथा धनावे धनात्मक आवेश जो हैं वो आपस में मिलते हैं और जिसकी वजह से प्रकाश में चमकीली धारियाँ जो हैं वो उत्पन्न होती हैं और तेज़ ध्वनि जो है, गर्जना जो है वो उत्पन्न होती है। इस प्रक्रिया को विद्युत विसर्जन कहते हैं। इसे हम तड़ित के रूप में देखते हैं और इस प्रक्रिया को विद्युत विसर्जन कहा जाता है। विद्युत विसर्जन को हम एक चित्र के माध्यम से भलीभांति समझते हैं। जब विद्युत विसर्जन होता है, बिजली गिरती है या तड़ित की प्रक्रिया होती है, उस समय जो आकाश में जो बादल होते हैं उनके ऊपरी सिरे पर धनावेशित कण जो है, धनावेश जो है वो संचित हो जाता है और बादलों का जो निचला सिरा जो होता है वहाँ पर ऋणावेश जो है वो संचित हो जाता है और पृथ्वी की जो सतह होती है उसके आसपास भी धनावेश जो है वो संचित हो जाते हैं। जब इन आवेशों का संचय जो है वो अत्यधिक हो जाता है, इनका परिमाण जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो आवेशों का प्रवाह होता है। आवेश जो है वो ऊपर से नीचे की ओर गमन करते हैं।
आवेश जो होते हैं वो ऊपर से नीचे की ओर गमन करते हैं और ऊपर से नीचे की ओर आवेशों के प्रवाह के दौरान विपरीत आवेश, धनावेश और ऋणावेश जो है वो आपस में मिलते हैं और आवेशों के आपस में टकराने की वजह से जो चमकीली धारियाँ जो होती हैं, जो बिजली की जो चमक होती है वो उत्पन्न होती है और इसके साथ साथ तेज़ गर्जना जो होती है, तेज़ ध्वनि जो होती है वो भी उत्पन्न होती है। इस प्रक्रिया को विद्युत विसर्जन कहा जाता है। तड़ित चालक। तड़ित चालक। तड़ित चालक जो है एक ऐसी युक्ति है, यानी कि एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग भवनों को, इमारतों को तड़ित या बिजली गिरने के प्रभाव से बचाने के लिए किया जाता है। किसी भवन के निर्माण के समय उसकी दीवारों में उस भवन की ऊंचाई से अधिक लंबाई की धातु की छड़ जो है वो स्थापित कर दी जाती है। इस छड़ का एक सिरा जो है वो वायु में खुला रखा जाता है तथा दूसरा सिरा जो होता है वो ज़मीन में काफ़ी गहराई तक नीचे दबा दिया जाता है। मतलब तड़ित चालक जो है वो एक उपकरण है, तो वो उपकरण क्या करता है, जब बिजली गिरती है उस समय भवनों और इमारतों की बिजली गिरने से सुरक्षा करता है। और ये जो तड़ित चालक जो होता है वो एक धातु की छड़ का बना होता है। धातु की छड़ विद्युत आवेश के ज़मीन तक पहुँचने के लिए एक सरल पथ का निर्माण करती है। भवन निर्माण में उपयोग होने वाले धातु के स्तंभ, विद्युत तार, जल पाइप भी कुछ सीमा तक हमारा बचाव करते हैं, परंतु तड़ित झंझा के समय इन्हें स्पर्श नहीं किया जाना चाहिए। तो ये जो तड़ित चालक है ये क्या करते हैं, जब भवन या इमारतों पर बिजली गिरती है तो ये तड़ित चालक जो है उस विद्युत को, उस बिजली को ले जाकर ज़मीन में नीचे ले जाकर छोड़ देती है और इससे भवनों की बिजली से सुरक्षा हो जाती है। इसके साथ साथ भवन निर्माण के समय जो धातु के स्तंभ, विद्युत तार और जल के जो पाइप जो होते हैं उनका जो उपयोग होता है वो भी काफ़ी सीमा तक हमारा बिजली से या विद्युत विसर्जन से बचाव करते हैं। लेकिन ध्यान रखने की बात यह है कि विद्युत विसर्जन के समय, तड़ित झंझा के समय इन्हें हमें स्पर्श बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अब जो तड़ित चालक जो होता है उसको हम एक चित्र के माध्यम से समझते हैं। ये देखिए, ये एक इमारत है या भवन है और इस भवन की दीवार में ये जो संरचना जो है ये ये तड़ित चालक है और ये धातु की बनी होती है। ये क्या है? तड़ित चालक है और ये किसकी बनी होती है? धातु की बनी होती है। तड़ित चालक जो होती है इसका जो ऊपरी सिरा जो होता है वो वायु में खुला रखा जाता है और जो निचला सिरा जो होता है वो एक तांबे की प्लेट का बना होता है। उसे क्या किया जाता है, भू संपर्कन के लिए ज़मीन में नीचे गहराई में दबा दिया जाता है।
अब देखिए, जब विद्युत विसर्जन होता है या बिजली गिरती है तो जब ये बिजली जो है ये भवन पर गिरती है, विद्युत विसर्जन होता है, तो ये तड़ित चालक क्या करता है, इस बिजली को ले जाकर ऊपर से ऊपर जो ऊपरी जो सिरा जो होता है वो जो खुला होता है वायु में, वो बिजली को ग्रहण कर लेता है, विद्युत को ग्रहण कर लेता है और उसको ले जाकर नीचे भूमि में ले जाता है। भूमि जो, भूमि में जो तांबे की जो प्लेट होती है वहाँ तक ले जाता है और यहाँ ले जाकर जो विद्युत होती है, बिजली होती है, उसको भूमि के नीचे गहराई में छोड़ देता है, जिसकी वजह से जब बिजली गिरती है, विद्युत विसर्जन होता है, तो उस समय भवन की सुरक्षा हो जाती है, भवन को किसी प्रकार का नुकसान नहीं होता और जनहानि भी नहीं होती। तो ये तड़ित चालक होता है और ये तड़ित चालक की क्रियाविधि होती है। तो इस प्रकार से हमने विद्युत विसर्जन की जो क्रिया होती है, बिजली गिरने की जो क्रिया होती है, तड़ित झंझा की जो प्रक्रिया होती है, उसके बारे में हमने विस्तार से अध्ययन किया। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।